हेलो दोस्तों NHPC के बारे में बात करेंगे हाइड्रो पावर कमपनी है शेयर प्राइज आप देखेंगे 30 रूपीज के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है और फेबरुवरी के अपना जो डिवीडेंड है इंटरिम डिवीडेंड जो है वो डिक्लियर करने वाली है अगर आप पास्ट डिवीडेंड को देखें तो हमको और आइडिया आएगा कि किस हिसाब से डिवीडेंड दिये है अगर मैं पिछले साल की बात करूँ तो जनरली एनेचपीसी दो बार डिवीडेंड देती है एक इंटरिम डिवीडेंड और एक फाइनल डिवीडेंड तो जैसे फेबरुवरी के महिने में लगभग इसी समय में आप देखेंगे वन रुपीस ट्वंटी फाइब पैसा का डिवीडेंड दिया था मतलब एक रुपे साट पैसे का डिवीडेंड था अगर आप अभी जैसे 30 रुपीस का स्टॉक प्राइज है उसके हिसाब के साथ अगर आप कंपेर करें तो 5 परसंट से उपर की डिवीडेंड बन रही है और सिर्फ 1.25 कोई अगर आप देखें तो 4 परसंट के डिवीडेंड अभी ही बन जा रही है अगर आप 2020 का अगर फाइनांशल यर देखें तो 1.18 एक रुपए अठारा पैसा और 32 पैसे का तो टोटल आप देखेंगे 1.50 पैसे का डिवीडेंड था तो हम देख रहे है यर औन यर डिवीडेंड भी जो है थोड़ा सा बढ़ रहा है जो जो ट्रेंड जो आ रहे है है जो ट्रेंड जो समझ में आ रहे है 2019 में आप देखेंगे तो 0.75 और 0.71 का डिवीडेंड था तो उस हिसाब से अगर आप कैल्कुलेट करेंगे तो 1.46 का डिवीडेंड था तो हम दोग देख रहे हैं स्लोली स्टीडीली डिवीडेंड थोड़ा थोड़ा बढ़ रहा है अब फेबरुवरी के महिने में पिछले कुछ सालों से पिछले दो सालों से इनफेक्ट जो डिवीडेंड डिवीडेंड है लगभग 4% की आ रही है तो हमको पता चलेगा 11 तरीकों कैसा डिवीडेंड दे रहे हैं देखें हाइड्रो पावर अभी एक तरीके से अभी बिलक सेथीजर में ही ही सोलार पर आप देख भी रहे होंगे सुन भी रहे होंगे बहुत सारा काम होरा है लेकिन जो ग्रिड स्टेभी बिलिटी है उसके लिए हैर्श की ज़नॉरत है तो हैंडराव यहृँट्राव थैंगा और फूजर सिटी जो है कैपासिटी वह एनेच पी सी के द्वारा इंस्टॉल की हुई है तो यह बहुत बड़ा नंबर है उसके अलावा बिजनस नंबर की बात करें क्योंकि जब हम डिविडेंट की बात कर रहे हैं तो क्या प्रॉफिट्स कर रही है कि नहीं तो देखें जैसे टोटल इ चा है तेरा सो क्रोड था अभी थेरा सो क्रोड का ही ज्यू है मत्क पर एस सबस्ब्र राइसरी इंक्रीज है उसका इंग जोबढ़ा है마 इसका रहा है कि यहां पर इससे होा है कि स्लीष़ नहीं करे में हैं श्कार प्रॉणड़स जो है price जो है per unit जो power है उसका increase हुआ है तो ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत बड़ा increase हुआ है तो यह एक चीज बिलकुत ध्यान में रखा जा सकता है लेकिन एक stable business model है जो हर power sector जो भी generation companies में होता है तो अगर आप देखेंगे अगर आप revenue को अगर आप देखते हैं dividend के साथ अगर तो देखते हैं तो 16% का उस हिसाब से जो था dividend दिया गया है revenue अगर उसके साथ अगर आप compare करते हैं और total जो dividend जा था एक रुपे 60 पैसे का था पिछले जो financial year है वहाँ पर तो यह कुछ important data है जो बिलकुल ध्यान में रखना है 3233 यह 2020-2021 में यह जो था profits हुआ था जो अभी दो quarter में 2217 करोड का अभी यह profits हुआ है एक और यह 6 नंबर 6 महीनों के हम नंबर से देख लेते हैं total income 6 महीनों में 5,290 करोड की हुई है यह मैं इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि इस business में margins बहुत strong है 67% margin है और profits आप देखिए 42% profits के margin है जो की एक बहुत ही strong margin है share price आप चरूर कह सकते हैं कि share price भी नहीं बढ़ता है बट share price business यह दोनों ही अलग-अलग चीज़ों को हम जेतना देखें उतना अच्छा है क्योंकि share price के लिए बहुत सारे variables होते हैं लेकिन क्या business strong है वो देखना ही बहुत जरूरी है तो एक stable business है ऐसा नहीं है कि stable business मतलब 2-3 गुना करके grow करेगा स्टेबल ग्रो करता रहेगा प्रॉफिट स्टेबल आते रहेंगे और स्टेबल उससाब से डिविडेंट भी मिलता रहेंगा तो यही एक चीज है जो एक्सपेक्टेशन इंवेस्टर्स को रखनी चाहिए जब वह इनेच्पीसी से साथ बात कर रहे है फिजिकल स्नैप्ष योगदान है अब उस बारा परसंट में पंदरा परसंट जो अगर आप देखेंगे एक बहुत बड़ा नंबर है अगर आप देखेंगे अभी ऑपरेशनल प्रोजेक्स भी है और बहुत सारे प्रोजेक्स में देख रहा था वाइप लाइन में है और अभी आईडिया आए देखेंगे फिल्हाल कंस्ट्रक्शन में भी आप देख सकते हैं नौ नौ प्रोजेक्स हैं लगभग 6 गीगावाट के 6 गीगावाट के हैं फिर कुछ क्लियरंस में भी कुछ प्रोजेक्स है तो जैसे-जैसे रिजल्ट आएंगे तो हमको पता चलेगा बेसिक मैं बता दू 30,000 करोड का मार्केट कैप शेयर प्राइज लगभग 30 रुपए के आसपास नहीं है और प्रॉपिट ग्रोथ थोड़ा सा यहां पर हुआ है अगर वेल्यूएशन वाइज अगर यह स्टॉक को कुछ बनाता है तो इसका बुक वेल्यू बहुत ही कम है पॉइंट 0.86 है पी प्राइस पॉप भी इसका कम है तो उस हिसाब से आपको वह स्टेबिलिटी रहेगी स्टॉक आपको सस्ते में मिल रहा है को इतने महंगे में मिल रहे लेकिन हाँ अगर हम यह एभी एक्सपेक्टेशन रखें कि यह स्टॉक दो गुना तीन गुना रिटन कुछ ही महिनों मे दे देगा तो वह भी थोड़ी ज्यादा एक्सपेक्टेशन हो जाएगी क्योंकि इनके प्रॉफिट तीरे-दीरे ही बढ़ेंगे लेकिन हाँ एक थोड़ा सा मार्जिन आप सेफ्टी तो है ही क्योंकि बुक वैल्यू से नीचे ट्रेड कर रहा है डिविडेंड इल भी संडेक अच्छी खासी डिविडेंड डील कई जा सकती है पाकि दोस्तों 11 तारीक का वेट करते हैं कि एनेच पीसी का कैसा रिजल्ट आता है आपके साथ हम रिजल्ट शेयर करेंगे आपके खीमती समय के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद थैंक्यों दोस्तों